सबसे पहले मानव ने तत्वों को व्यवस्थित करने के लिए उनकी तुलना अग्नि, पृथ्वी, जल और वायु से की। आवर्त सारणी periodic table को वैज्ञानिक रूप से संगठित करने की सबसे पहली कोशिश हुई सत्रह सौ नवासी में और अठारह सौ उनहत्तर में इसका पूर्ण नियोजन किया मेंडेलेव नामक एक रूसी वैज्ञानिक ने। आवर्त सारणी की रचना मानव के हजारों साल के प्राकृतिक अध्ययन की एक महान उपलब्धि है। आज आवर्त सारणी के आधुनिक संस्करण में 118 तत्व मौजूद हैं और इस संस्करण में 1970 में हुई क्वांटम भौतिकी, क्वांटम फिजिक्स पर आधारित नई खोज और ज्ञान वृद्धि भी शामिल है। आवर्त सारणी में प्रत्येक तत्व की स्थिति से हमें बहुत सी बातें पता चलती हैं, जैसे एक तत्व और किन तत्वों से प्रतिक्रिया कर सकता है, क्या एक तत्व एक धातु की तरह का सुचालक है, क्या वो कार्बन जैसे बड़े अणुओं का रूप ले सकता है या नहीं, क्या वो विघटनाभिक रेडियो एक्टिव है या नहीं, उसके समान और कौन से तत्व हैं इत्यादि। आवर्त सारणी में एक तत्व की स्थिति निर्धारित करने के बुनियादी नियमों की जानकारी कई विषयों के अध्ययन में भी लाभदायक सिद्ध होती है, जैसे कि रसायन शास्त्र, जीव विज्ञान, वैद्यक शास्त्र, धातु शोधन या रॉकेट विज्ञान। मध्यकालीन युग में एल्केमिस्ट नामक लोग लोहे जैसी धातुओं को सोने में परिवर्तित करने के सपने देखते थे। प्रकृति में तत्वों का सृजन किस प्रक्रिया से होता है, आज की हमारी ये जानकारी एल्केमिस्ट केवल सपने में ही सोच सकते थे। यह प्रक्रिया स्टेलर न्यूक्लियोसिंथेसिस नामक सिद्धांत पर आधारित है और इसकी खोज से संबंधित वैज्ञानिकों को उन्नीस सौ तिरासी में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार भी मिला था। यह सिद्धांत बताता है कि कैसे सोने या अन्य भारी तत्वों की रचना हल्के तत्वों से होती है। पिछले वीडियो में हमने जाना कि ज्यादा मात्रा में तत्वों के सृजन के लिए आवश्यक हैं दबाव और तापमान की चरम स्थितियां और ब्रह्मांड के कुछ सबसे शक्तिशाली विस्फोट। हम तुच्छ मानव हमसे लाखों प्रकाश वर्ष दूर हो रहे तत्व सृजन के खगोलीय खेल को देख केवल अचंभित ही हो सकते हैं। अचंभित पर निर्भीक। मनुष्य की अदम्य जिज्ञासा अब सपना देख रही है इन तत्वों को अपने वश में करने का। नैनो टेक्नोलॉजी क्षेत्र में नवीन अनुसंधान इन तत्वों के एक अणु और एक परमाणु को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा है, ताकि नैनो रोबोट यानी एक अणु के बराबर की मशीनों का निर्माण हो पाए, जिनको एक मरीज के शरीर में डाला जा सके, जहां ये कुछ चुनिंदा कोशिकाओं के अंदर जाकर पेचीदा बीमारियों को ठीक कर सके। नैनो टेक्नोलॉजी का प्रयोग नवीन पदार्थों के निर्माण में भी हो रहा है। ऐसे पदार्थ जो हमारे आदेशों के अनुसार भिन्न-भिन्न आकार लेने के लिए प्रोग्राम किए जा सकते हैं। नए प्रयोग, नवीन खोज और विश्व की जटिल समस्याएं सुलझाने के लिए विज्ञान आपको हमेशा आमंत्रित करता है।